टीवी का पॉपुलर शो बड़े अच्छ लगते हैं टू जिसमें राम और प्रिया की बीच में इन दोनों के बीच में जो क्लोजनेस है वो बढ़ रही है लेकिन आखिर कारिये कब क्लोज आएंगे कब इनने एक दूसरे की लाइफ में जो इंपोर्टेंस है कि इन दोनों की लाइफ में एक दूसरे की जो इंपोर्टेंस है इनने कब पता चलने वाली है जिसके लिए अब आपको बताते हैं इस टीवी शो में एक नई एक्टर की एंटरी हो रही है जिसके चलते अब कहानी मे महा ट्विस्ट आने वाला है तो चलिए आपको बताते हैं पिउश सचदेवा जिनों ने देवगे देव महादेव में रामा के रोल को प्ले किया था और इसी के साथ कबीर त्रिपाठी का रोल उन्होंने प्ले किया था सपने सुहाने लड़कपन में और कई टीवी शोज में नोंने काम किया है तो चलिए अब आपको बताते हैं कि आखिरकार किस तरीके से पिउश सचदेवा की एंट्री के बाद राम और प्रिया के बीच में जो करीबिया है वो और बढ़ जाएंगी जहाँ पर आपको बताते हैं रिपोर्ट्स की माने तो बड़ी खबर आ रही है जहाँ पर राम कपूर्ज है जो की जब उनकी एंट्री होगी पिउश सचदेवा की जो की क्लोस फ्रेंड है पिउश के और जब वो एक दूसरे के साथ दिखेंगे राम को राम के मन में जलसी पैदा होने वाली है राम जो की जलस हो जाएगा कि आखिरकार ये हो क्या रहा है और उसके बाद आपको उदाते हैं जहाँ पर इनका जो बॉंड है पिउश सचदेवा का होने वाला है जो बॉंड दिखाएंगे इस कहाने में जिसको देखकर राम और जलस हो जाएगा जिसके बाद राम अपनी फेलिंग्स को एक्सप्रेस कर देगा प्रिया के सामने और इनी सब चीज़ों को देखने के बाद इन दोनों को एक दूसरे की इंपोर्टेंस पता चलेगी कि आखिरकार ये दोनों एक दूसरे के लिए कितने जादा इंपोर्टेंट है तो पियुष सचदेवा की जो एंट्री हो रही है वो कुछ इस तरीके से मेकर्स लेकर आएंगे और बॉलिवड लाइफ की एक रिपोर्ट के मुताबिक आपको बताते हैं उनका जो नाम है वो क्रिष बताया जा रहा है कि क्रिष एंट्री विल ब्रिंग राम और प्रिया क्लोजर तो इच अधर आप अधर आप सब क्या कहने चाहते हैं कितने एक्साइटेड हैं आप कमिंग ट्रैक के लिए हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी ही मज़ेदार अपडेट्स के लिए